क्विज़ की ये ऐप बनाना सीखते हैं। ये मल्टी स्क्रीन ऐप होगी। प्लेयर को क्वेश्चंस मिलेंगे और आंसर की चार ऑप्शंस मिलेंगी। प्लेयर जब अपनी ऑप्शन सिलेक्ट करेगा तो उसको इंस्टेंट फीडबैक मिलेगा और उसको ओवरऑल फीडबैक मिलेगा। फिर प्लेयर गेम को दोबारा खेल सकता है तो गेम रीसेट हो जाएगा और प्लेयर फिर से क्विज के क्वेश्चंस ले सकता है। इस ऐप को बनाते हुए हम वेरिएबल्स के बारे में सीखेंगे, लिस्ट के बारे में सीखेंगे, लिस्ट ऑफ लिस्ट के बारे में सीखेंगे और हम टाइनी डेटाबेस का जो component है उसके बारे में सीखेंगे। तो इस ऐप को हम स्टेप बाय स्टेप बनाते हैं। तो हम App Inventor में जाके स्टार्ट अ न्यू प्रोजेक्ट कह रहे हैं और हम इसका नाम दे रहे हैं ट्रिविया क्विज। तो ये जो ऐप है इसको हम मल्टी स्क्रीन ऐप बनाएंगे। फर्स्ट स्क्रीन में हमारा स्प्लैश स्क्रीन होगा जो kind of a welcome screen है। सेकंड में हमारा क्विज का इंटरफेस होगा और थर्ड स्क्रीन हमारा फीडबैक का स्क्रीन होगा। जो डिफ़ॉल्ट स्क्रीन वन है यहाँ पर हम स्प्लैश स्क्रीन बनाएंगे, पर इसको हम बाद में बनाएंगे। तो अभी मैं एक ऐड स्क्रीन कर रहा हूँ और यहाँ जो स्क्रीन टू है उसका नाम मैं दे रहा हूँ क्विज। तो हम अब यहाँ पर स्क्रीन वन में नहीं है, हम क्विज पर हैं और जो हमारा क्विज के स्क्रीन का लेआउट है हम उसको सबसे पहले बनाते हैं। तो क्विज का जो लेआउट है वो इस ये है हमारे पास कि टॉप में हमारे पास टाइटल है एक हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट में, उसके बाद हमारे पास क्वेश्चन है और यहाँ पे क्वेश्चंस जो हैं ये अलग-अलग आएंगे जिसको हम सीखेंगे कि ये लिस्ट से हम कैसे कॉल करेंगे। उसके बाद हमारे पास ऑप्शंस हैं और उसके बाद हमारे पास यहाँ पर एक एक्चुअली फीडबैक का बटन है जहाँ पर कि जब यूज़र ऑप्शन सेलेक्ट करेगा तो उसको फीडबैक मिलेगा और एक ये नेक्स्ट क्वेश्चन का ऑप्शन है। तो मैं सबसे पहले हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट्स ड्रैग कर कर ये लेआउट बना रहा हूँ। तो ये हमारे हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट्स हैं। अब हम इनके अंदर अलग कंपोनेंट्स डाल रहे हैं। तो हम सबसे ऊपर जो हमारा हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट है इसमें हम चाहते हैं कि हमारा टाइटल आए। तो टाइटल डालने के लिए मैं यूज़र इंटरफेस में जाके यहाँ पर एक लेबल ऐड कर रहा हूँ और उसी तरीके से हम यहाँ पर चाहते हैं कि हमारा जो क्वेश्चन है, ये जो हमने वर्ड यहाँ क्वेश्चन लिखा हुआ है ये आए। तो इसके लिए भी मैं एक यहाँ पर एक लेबल डाल रहा हूँ। यहाँ पर मैं एक और लेबल डाल रहा हूँ। तो हम पहले इन जो हमने लेबल्स डाले हैं उन, उनको यहाँ ठीक करते हैं।
तो यहाँ हमारा टाइटल आ गया, यहाँ पर ये क्वेश्चन आ गया। इस बॉक्स में हम जो पीछे लिस्ट में क्वेश्चंस डालेंगे वो अपीयर होंगे। फिर यहाँ पर ये ऑप्शंस का जो लेबल है वो आ गया और अब हमारे को एक्चुअली ऑप्शंस जो हैं यूज़र को वो दिखानी है और ये ऑप्शंस भी एक लिस्ट से कॉल होंगी और इनको दिखाने के लिए हम यहाँ पर कंपोनेंट्स यूज़र इंटरफेस में जाके लिस्ट व्यू का जो component है इसको लाके इसको यहाँ पे ड्रॉप कर रहे हैं। तो लिस्ट व्यू का जो हमारा component है उसमें अगर हम यहाँ पे जो भी डालेंगे, जैसे मान लो मैंने डाला कि my comma name comma is comma Atul, तो मेरे पास जो भी हमने लिखा है यहाँ पर वो एज अ लिस्ट आ जाएगा और और यूज़र के पास ऑप्शन होगी कि वो लिस्ट जो है उसमें से वो कोई भी आइटम जो है या एलिमेंट जो है उन, उसको सिलेक्ट कर पाए। उसके बाद हमारे को यहाँ पर जो है फीडबैक आएगा, तो इसके लिए मैं एक और लेबल ऐड कर रहा हूँ और फीडबैक के बाद हमारे पास एक नेक्स्ट क्वेश्चन जो है ये बटन हमें डालना है जो कि यहाँ पर है पर हमारे को दिख नहीं रहा। तो इसको देखने के लिए हम एक ट्रिक कर सकते हैं कि हम अगर यहाँ जाके जो हमारा यहाँ पे मेन पेरेंट component है उसमें जाएं और अगर हम वहाँ जाके कह दें कि मेक it scrollable तो हमारे को नीचे दिख जाता है। लेआउट बनाने के लिए हम ये स्क्रोलेबल कर रहे हैं। जब हम हमारी ऐप पूरी हो जाएगी तब हम स्क्रोलेबल को हटा देंगे क्योंकि हम नहीं चाहते कि फाइनल ऐप जो है वो स्क्रोलेबल बने। तो यहाँ पर हम एक बटन चाहते हैं, ये जो टॉप में टाइटल आ रहा है हम इसको हटाना चाहते हैं, तो हम वापस पेरेंट component क्विज में जाके यहाँ पे हम कह रहे हैं कि टाइटल विजिबल को अनचेक कर रहे हैं। जो हमारा ऊपर स्क्रीन टाइटल आता है वो हाइड हो जाएगा। हमारा लेआउट बन गया है। अब हम जाके इसकी प्रोग्रामिंग करते हैं। तो मैं यहाँ ब्लॉक्स में जा रहा हूँ। तो सबसे पहले हम एक लिस्ट बनाना चाहते हैं जहाँ पे हमारी लिस्ट ऑफ क्वेश्चंस जो है वो आएगा। क्वेश्चंस क्या हो वो डिपेंड करता है कि आप किस किस्म का क्विज बनाना चाहते हैं। तो क्वेश्चंस डालने के लिए हम यहाँ जो लिस्ट का फीचर है उसको यूज़ करेंगे और उसमें हम जो है make a list feature use करेंगे। तो लिस्ट क्या है कंप्यूटर में कि लिस्ट एक डेटा स्टोर करने का तरीका है। जैसे मान लो आप किसी गेम में हाई स्कोर्स जो है वो सेव करना चाहते हो तो आप उसको एक लिस्ट बना के सेव कर सकते हो। तो लिस्ट में आइटम्स होते हैं। तो मान लो ये एक लिस्ट है जिसमें आइटम्स हैं ए, बी और सी। तो एक तो ये है कि लिस्ट के आइटम्स या एलिमेंट्स हैं, और दूसरी बात लिस्ट की क्या है कि लिस्ट में हर आइटम का एक इंडेक्स है।
तो App Inventor में जो सबसे पहला आइटम है उसको वन बोलते हैं। कुछ और प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में इंडेक्स की फर्स्ट इंडेक्स की वैल्यू ज़ीरो हो सकती है। तो इसमें ए जो है वो उसका इंडेक्स वन है, बी जो है उसका इंडेक्स टू है और सी जो है उसका इंडेक्स थ्री है। तो अगर हम लिस्ट में कोई आइटम कॉल करना चाहते हैं तो हम उसको उसके इंडेक्स से भी कॉल कर सकते हैं। तो अगर मैं यहाँ पर कहूँ कि in this particular list call index three, तो जो है सी जो हमारे को वैल्यू है वो मिल जाएगी। तो हम लिस्ट का फीचर यूज करते हुए हमारे क्विज के क्वेश्चंस क्रिएट करेंगे। तो इसके लिए हम सबसे पहले वेरिएबल्स में जाके एक नया वेरिएबल क्रिएट कर रहे हैं जिसका हम नाम दे रहे हैं क्वेश्चंस, और हम कह रहे हैं कि ये जो वेरिएबल है इसमें क्या वैल्यू स्टोर होगी, जो हमारे लिस्ट है उसके, उस लिस्ट के आइटम्स। App Inventor में जो ब्लू कलर का component है जिसमें ये गियर का साइन आता है, इसको म्यूटेटर component कहते हैं, क्योंकि अगर मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा तो मुझे जो, जैसे अगर मुझे लिस्ट में मान लो हम तीन क्वेश्चन का क्विज अभी बनाने, बना रहे थे और हमारे पास अभी दो ही स्लॉट थे, तो मैं अगर यहाँ पे इसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर रहा हूँ, हम एक ऐसी लिस्ट बना सकते हैं जिसमें कि तीन आइटम्स हों। तो हम यहाँ पे क्वेश्चन डालना चाहते हैं। क्वेश्चन डालने के लिए मैं टेक्स्ट में जा रहा हूँ और फिर हम, आप जो भी क्विज बनाना चाहते हो आप वो क्वेश्चन यहाँ डाल सकते हो। तो मैं बुक्स एंड ऑथर्स का क्विज बना रहा हूँ, तो मैं अपनी लिस्ट में अब तीन क्वेश्चंस जो हैं उनको केवल टाइप करके डाल रहा हूँ। तो मैंने ये तीन क्वेश्चंस बनाए हैं, who wrote the story of my experiments with truth, who wrote Swami and friends and who wrote Pinjar. ये तीनों किताबों के नाम हैं। आप जो भी क्विज बना रहे हो आप उसके अकॉर्डिंगली आप यहाँ पर क्वेश्चंस डाल सकते हो। फिर हमारे को एक और लिस्ट बनानी है जो कि हमारी जो हर क्वेश्चन के साथ ऑप्शंस होंगी, आंसर की ऑप्शंस, जो चार ऑप्शंस होंगी, एक जो है वो ठीक होगी और तीन जो है वो गलत होंगी। एक ये लिस्ट बनानी है। पर हमारे पास तीन क्वेश्चंस हैं और हम चाहते हैं कि हर क्वेश्चन में चार चार ऑप्शंस हों, तो इसके लिए हमारे को एक लिस्ट ऑफ लिस्ट बनानी पड़ेगी। तो लिस्ट ऑफ लिस्ट कैसे बनाएंगे हम? हम फिर से एक वेरिएबल क्रिएट कर रहे हैं और उस वेरिएबल का नाम हम दे रहे हैं ऑप्शंस, क्योंकि यहाँ पे आंसर की जो हमारी ऑप्शंस हैं वो हमें मिलेंगी। उसके बाद हम लिस्ट में जाके फिर से मेक अ लिस्ट कह रहे हैं। अब इस मेक अ लिस्ट में हमारे को तीन क्वेश्चंस के लिए ऑप्शंस डालनी है। यहाँ पे हमारे पास दो ही स्लॉट्स हैं, तो मैं ये गियर को दबा के एक और आइटम यहाँ ऐड कर रहा हूँ। तो अब हमारे पास तीन स्लॉट्स हो गए और उसके बाद मैं इसी component को डुप्लीकेट कर रहा हूँ। हम चाहते हैं कि हमारे हर क्वेश्चन के चार ऑप्शंस हों, तो यहाँ पे अब तीन ऑप्शंस हैं, तो मैं फिर से गियर दबा के एक और यहाँ पे ऑप्शन ऐड कर रहा हूँ। तो अब हम क्या कह रहे हैं कि हमारी एक पेरेंट लिस्ट है जिसके, जिसमें कि तीन जो हमारे सवाल हैं उनके लिए ऑप्शंस हैं और हर सवाल के लिए हमारे पास चार चार हम आंसर की ऑप्शंस देने वाले हैं। तो मैं इसको डुप्लीकेट करके हर जो हम क्वेश्चन बनाना चाहते हैं उसके लिए मैं डाल रहा हूँ। अब हम इसमें भी जो है डेटा एंटर करना चाहते हैं, तो यहाँ पे मैं वही टेक्स्ट में जाके एक एम्प्टी स्ट्रिंग ला रहा हूँ और अब हमारे को इसमें आंसर देना है। तो हमारा पहला क्वेश्चन था who wrote the book the story of my experiments with truth, जिसका करेक्ट आंसर है महात्मा गांधी। तो हम एक करेक्ट आंसर और तीन गलत आंसर जो है वो टाइप कर रहे हैं। इसी तरीके से हम जो हमारे बाकी के दो क्वेश्चंस हैं इनके लिए भी ऑप्शंस यहाँ पे डाल रहे हैं, एक ठीक तीन गलत। तो हमारी अभी ये लिस्ट ऑफ लिस्ट तैयार हो गई है। हमारे को एक लिस्ट और बनानी है जो कि करेक्ट आंसर की लिस्ट है। तो हम फिर से वेरिएबल में जाके एक नया वेरिएबल बना रहे हैं, उसको हम कह देते हैं आंसर, और इसमें हम जो है करेक्ट आंसर्स डाल रहे हैं। तो पहला है महात्मा गांधी, तो हम इसको ऐड करने के लिए यहाँ लिस्ट में जाके फिर से मेक अ लिस्ट कह रहे हैं और हमारे को तीन ऑप्शंस चाहिए। तो मैं यहाँ एक और आइटम ऐड कर रहा हूँ। यहाँ पे ये ध्यान देना है कि जो हमारा क्वेश्चन है आंसर हमारे सेम ऑर्डर में आने चाहिए। तो सेकंड क्वेश्चन है who wrote Swami and friends, correct answer है आर के नारायण, तो मैं डुप्लीकेट कर रहा हूँ। और हमारा तीसरा क्वेश्चन है who wrote पिंजर, हमारा करेक्ट आंसर है अमृता प्रीतम, तो मैं ये डुप्लीकेट करके ये डाल रहा हूँ। तो अब हम, अभी हम यहाँ पर हैं कि हमारे पास हमारी क्वेश्चंस की लिस्ट बन गई है, हमारी हर क्वेश्चन के लिए ऑप्शंस की लिस्ट बन गई है और हमारी एक और थर्ड लिस्ट बन गई है जिसमें हमारे राइट आंसर्स हैं। इसके बाद जैसा मैंने बोला था कि हर लिस्ट की एक इंडेक्स वैल्यू होती है, तो इस लिस्ट में अगर मैं कहूँगा कि इंडेक्स वन की क्या वैल्यू है तो वो होगी ये the story of my experiments with truth. अगर मैं इस लिस्ट में कहूँगा कि इंडेक्स थ्री की क्या वैल्यू है तो वो होगी अरुंधति रॉय। तो हम इस तरीके से इंडेक्स के थ्रू भी देख सकते हैं कि लिस्ट में क्या था। तो हम यहाँ पर एक और वेरिएबल बना रहे हैं जो मैं आपको समझाऊंगा कि हम क्यों कैसे इसको यूज़ करेंगे। इस वेरिएबल का हम नाम रख रहे हैं इंडेक्स। मैथ्स में जाके हम मैथ में जाके हम यहाँ पे इसकी वैल्यू, इंडेक्स की वैल्यू रख रहे हैं वन। तो हम कह रहे हैं कि initialize a global, initialize a variable called index and set its value to one. फिर हम क्या चाहते हैं कि हमारा यहाँ पर ये जो एक फील्ड थी वहाँ पर हमारे क्वेश्चन की लिस्ट से क्वेश्चन वन जो है वो अपीयर हो। तो इसके लिए हम क्या कर रहे हैं, हम इस वक्त क्विज नाम के स्क्रीन पर हैं, तो हम इसको सिलेक्ट कर रहे हैं और हम यहाँ से ये प्रोग्रामिंग ब्लॉक जो है इसको ला रहे हैं जो कह रहा है कि when क्विज डॉट इनिशियलाइज, यानी ये जो स्क्रीन है जिसका नाम है क्विज, जब ये इनिशियलाइज होता है यानी जब ये स्टार्ट होता है तब हम क्या करना चाहते हैं। और ये कब स्टार्ट होगा, जब हम इसका एक स्प्लैश पेज बनाएंगे, बाद में एक स्प्लैश पेज बनाएंगे और उसमें जब प्लेयर प्ले नाउ बटन दबाएगा हम कहेंगे send the player to this screen called quiz, और जब क्विज में वो प्लेयर आएगा तब ये इनिशियलाइज, ये फंक्शन शुरू होगा। तो हम यहाँ क्या करना चाहते हैं, हम बेसिकली चाहते हैं कि जो हमने क्वेश्चन नाम का लेबल बनाया था, हम इसमें पहला जो हमारा क्वेश्चन है वो यहाँ डालना चाहते हैं। तो हम यहाँ क्वेश्चन जो हमारा, अ, लेबल है इसको सिलेक्ट कर रहे हैं और हम इसके अंदर क्या टेक्स्ट हो ये डिफाइन करना चाहते हैं। तो हम यहाँ पे इसका टेक्स्ट डेफिनेशन की का एलिमेंट देख रहे हैं और हमें यहाँ पर ये एक सेटर मिला जो कह रहा है set the question label text to, और हम ये जो, अ, टेक्स्ट है ये हम क्या चाहते हैं, हम चाहते हैं कि ये जो हमारी क्वेश्चंस की लिस्ट थी इसका पहला जो आइटम है वो आ जाए। तो इसके लिए हम फिर लिस्ट में जाके इस बार हम कह रहे हैं select list from some particular list, select the item, और वो लिस्ट हमारी क्या है, वो लिस्ट हमारी है ये जो भी क्वेश्चंस का जो वेरिएबल था इस, इसमें जो भी वैल्यू आ रही है वो। तो हम यहाँ कह रहे हैं from the list called questions select the very first item, क्योंकि जैसे हम इंडेक्स की वैल्यू यहाँ पे 1 डालेंगे तो हम कंप्यूटर की ये इंस्ट्रक्शन बेसिकली कह रही है कि जैसे ही क्विज नाम का ये जो स्क्रीन है ये इनिशियलाइज होगा तो जो ऐप हमारे यूजर इंटरफेस में क्वेश्चन लेबल नाम का नाम की जो फील्ड है वहां पर ग्लोबल क्वेश्चंस नाम की लिस्ट का पहला जो भी आइटम है वो दिखा देना। तो ये जो पार्ट है ये आ जाएगा। उसके बाद हम क्या चाहते हैं, जो हमने वहां पर एक लिस्ट व्यू component डाला था उसकी ऑप्शंस आए, और वो ऑप्शंस कहाँ से आ रही हैं, वो जो हमने सेकंड लिस्ट बनाई है कॉल्ड ऑप्शंस वहां से आ रही हैं। तो हम सेकंड यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि जब ये स्क्रीन इनिशियलाइज होगा तो एक तो क्वेश्चन दिखा देना और दूसरा जो भी क्वेश्चन नंबर है उससे रिलेटेड जो ऑप्शंस हैं वो दिखा देना। तो उसके लिए हम यहाँ लिस्ट व्यू में जा रहे हैं और हम लिस्ट व्यू के अंदर क्या एलिमेंट्स आए वो डिफाइन करना चाहते हैं। तो हम यहाँ कह रहे हैं set the list view elements to, और उस हम यहाँ पे कह रहे हैं अगेन कि वो भी एक लिस्ट से लेना, तो मैं यहाँ ये डुप्लीकेट कर रहा हूँ। तो हम कह रहे हैं यहाँ पर कि लिस्ट व्यू में क्या एलिमेंट्स आए वो इस वाली लिस्ट से लेना जो है ऑप्शंस की लिस्ट। और अगेन हम कह रहे हैं इंडेक्स वैल्यू वन है, क्योंकि जब हम क्वेश्चन की लिस्ट से फ़र्स्ट उठाएँगे तो हम चाहते हैं कि आंसर की लिस्ट से भी फ़र्स्ट वाला आए। यानी क्वेश्चंस की लिस्ट से जब हम फ़र्स्ट आइटम उठाएँगे तो उसमें हमारी ये जो लिस्ट ऑफ़ लिस्ट में पहली थी, ये चार ऑप्शंस आए, क्योंकि जो करेक्ट ऑप्शन है वो यहाँ पर है। तो अभी तक जो हमने कोड लिखा है, इसको हम इसको हम अपने एंड्रॉयड के डिवाइस में देखते हैं। तो उसके लिए मैं कनेक्ट में जाके ए आई कंपेनियन ऐप जो है, इसको कनेक्ट कर रहा हूँ। तो अभी हमारा इंटरफेस जो है वो ये ऐसा नज़र आ रहा है। इसमें दो प्रॉब्लम है। एक तो यहाँ ये जो हमने क्वेश्चन लिखा था, ये यहाँ पर नहीं लिखा हुआ आ रहा है। और दूसरा जो हमारी यहाँ पर ऑप्शंस हैं, ये ऑप्शंस भी यहाँ पूरी नज़र नहीं आ रही हैं। तो ये ऑप्शंस पूरी नज़र आने के लिए तो हम ये जो हमारा लिस्ट व्यू वाला आइटम है, इसका हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट में जाके इसकी हाइट बढ़ा देते हैं। तो इसकी हाइट हम कर देते हैं, मान लिया जाए 300 पिक्सल्स। तो अब ये जो है, ये ये हमारी सारी जो ऑप्शंस है, वो हमारे को यहाँ से, यहाँ पर ठीक से नज़र आ गई हैं। दूसरी बात थी, ये क्वेश्चंस नहीं आया है तो ये मेरे से आई थिंक पीछे गलती हुई है। अगर मैं वापस प्रोग्रामिंग ब्लॉक्स में जा रहा हूँ तो ये जो हमारा था, ये मैंने गलत लेबल पे डाल दिया है। ये होना चाहिए हमारा क्वेश्चंस फ्रॉम लिस्ट लेबल। तो अब ये हमारा जो इंटरफेस था, वो ठीक हो गया है। हमारे पास ऊपर, हमारे पास यहाँ पर जो हमारी ऐप का नाम है, वो आ गया है, क्वेश्चन आ गया है, और अब हमारी लिस्ट ऑफ क्वेश्चन से फर्स्ट क्वेश्चन हमें यहाँ मिल गया है। उसकी जो ऑप्शंस हैं चार, उससे एसोसिएटेड, वो हमें चारों यहाँ मिल गई हैं। और हमारा ये जो नेक्स्ट क्वेश्चन का बटन है ये है, प्लस यहाँ पर जब हम फीडबैक देंगे बेस्ड ऑन यूज़र क्या सिलेक्ट करता है, तो वो यहाँ पर अपीयर होगा।